साथियों, आप सभी इतने वर्षों से स्वास्थ्य के क्षेत्र से जुड़े रहे हैं। आप भली-भांति जानते हैं कि हेल्थ सेक्टर की एक चुनौती डॉक्टरों, नर्सों और मेडिकल कर्मियों की कमी भी रही है। पिछले 9 वर्षों में इसी कमी को सुधारने के लिए भी देश में अभूतपूर्व काम हुआ है। पिछले 9 वर्षों में औसतन एवरेज हर महीने एक नया मेडिकल कॉलेज खोला है। 2014 से पहले के 10 सालों में 150 से भी कम मेडिकल कॉलेज बने थे। बीते 9 वर्षों में देश में 300 से अधिक नए मेडिकल कॉलेज बने हैं। 2014 से पहले हमारे पूरे देश में एमबीबीएस की 50,000 के आसपास सीटें थी। 50,000 स्टूडेंट्स के लिए जगह थी। आज देश में एमबीबीएस की सीटें 1 लाख से भी ज्यादा हो गई हैं। 2014 के पहले पीजी की भी 30,000 के आसपास ही सीटें थी। अब पीजी सीटों की संख्या भी बढ़कर 65,000 से ज्यादा हो गई है। जब इरादा नेक हो, समाज की सेवा का भाव हो, तो ऐसे ही संकल्प लिए जाते हैं और संकल्प सिद्ध भी किए जाते हैं। साथियों, आज भारत सरकार हेल्थ सेक्टर में जो प्रयास कर रही है, उसका एक और बड़ा प्रभाव आने वाले दिनों में दिखेगा। देश में जितने Doctor आजादी के बाद 7 दशकों में बने, उतने ही Doctor अगले एक दशक में बन जाएंगे। और हमारा फोकस सिर्फ मेडिकल कॉलेज या Doctor तक सीमित नहीं है।
आज ही यहाँ नर्सिंग कॉलेज के विस्तार का काम शुरू हुआ है। भारत सरकार भी नर्सिंग के क्षेत्र में भी युवाओं को नए अवसर दे रही है। हाल में ही सरकार ने देश में डेढ़ सौ से अधिक नए नर्सिंग कॉलेज को स्वीकृति दी है। इस अभियान के तहत यहाँ Rajasthan में भी 20 से ज्यादा नए नर्सिंग कॉलेज बनेंगे। इसका लाभ निश्चित तौर पर आपके super speciality charitable global hospital को भी होने वाला है।